अभी मैं आपको बताओं कि जम्मू इसवत सीटी जम्मू डिस्टिक्ट जो मेन है वहां पे चलांस फुरी आटमेटिक मोड पे भी आ गये हैं आटमेटिक मोड पे आ गया है तो जम्मू को काफी हब तक जम्मू में अगर आपने देखा होगा हमारा ट्राफिक डिसिप्लिन हो गया है रेड लाइट जम्पिंग मिनिमम हो गई है हैं हैं हेलमेंट्स अगर आपने देखा होगा ना कि मेंट राइडर बैलकि उसका जो पिलो राइडर होता है वह भी हैलमेट का इस्तमाल कर रहे हैं तो ट्राफिक जतना डिसिप्लिन होगा उतना स्मूथ होगा उतना आपको एश्यरेंस होगी कि आप अपनी डेस्टिनेश काम है वो भी हो सकता है कुछ अगले 6 महीने एक साल में पूरा हो तो वो रोड डिसिप्लिन उससे और बढ़ेगा क्योंकि एक थर्ड आई रहती है और साथ ही साथ में एक इविडेंस मिलता है वाइलेटर्स को जो भी आज हमें चलान देते हैं तो उसके पूरा एक हफ्ते का ताइम उसको देते हैं कि आप रिवियो करिए अगर आपको लगता है कि गलत है आप हमको वापस बताईए हम आपको वीडियो दिखाएंगे हम आपको फोटोग्राफिक एविडेंस देंगे उसके बाद ही आपको जो भी चलान है वो करेंगे इस नाट रेंडम वादर इस तो यह ज़िए वेलकम स्टेप लेना चाहिए ना कि एज़ा हार्श मेजर फोटोगर्म लेना चाहिए तो स्ट्रीम लाइन डिसिप्र देट्राफिक वाले हैं कि जिनके पास बैठने के लिए खड़े रहने के लिए और वहां रेस्ट के लिए और अपनी उसके बाद वाली के लिए और बैठने के लिए कोई जगा नहीं है तो इसके चलते हम लोगों ने पुरा डिटेल प्रपोजल दिया है कि जहां ट्राफिक बूट्स जो है वो बनेंगे कुछ जगों पर बन भी गए हैं और अभी आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि निश्ना रिवे अथ एड़कोषर को मदद से ये इस साल आपको देखने को मिलेंगे ये बिलकुल हमारे उसमें है क्योंकि एवे वाश्रूम की भी फेसल्टी हमारे जवानों को अनडुटी नहीं है लेकिन पुली से का एक कमिटमेंट है कि हम ये पूरा करेंगे और रें से धूप से गर्मी से बचाने के लिए कुछ उनके लिए सादन तयार के लिए इच रंड के एश्ट बड़ा करियर है मैं आपके मादम से केयों को इशाद यह मुटतला होगा जैसे में लोग वेर करूं लोग हमें दिखाते हैं जी आप महारा उस पर देख लिए वट्टैप पर देख लिए उस को नहीं बुक्त पा रहे हैं आपका इंपोंट किया जाएगा इस नशीजर इस इंपोंट और अब नहीं दे पाए डॉक्मेट का विकली इंपोंट हो जाएगा यह यह एस्टुपी में क्लियर ली है इस इंपोंट हमने सडकों पर 1,076,000 लोग हिंदुतान सडकों मर जाते हैं आपका behavior आपकी गलती भुक्तेगा हो जिसका कोई कसूर नहीं है डॉक्मेट ले सकते हैं यह एक इस इस इंपोंट है जहां तो आप चान भुक्ती है इस अनेवल रूप हम डॉक्में इपोंट का दीजिए आप आनले पेमेट करके आप डॉक्में मेरे आफिसे वापस सकते हैं जची सब्सक्राइब आपको डॉक्में लिया है लिए ही बनेवर स्माल रसीट इस नाचीज़ इस इंपोंड इस इंपोंड इस इंपोंड इस इंपोंड कर दिया है एक और इसमें आपके थू यह बात में पब्लिक तक भी पहुंचाना चाहूंगा बहुत से करेंगे कानून को लगाएंगे यह न सोचें कि आप सर्विलेंस केमरे में सिक्स की बदले एट आप लिख के निकल जाएंगे ठीक है एक बार गलत बंदे को चलान कभी जाता है लेकिन इस तरह की इन्वेस्टिगेशन हम डिस्टिक पोलीस के थू करवा रहे हैं और ऐसे ल क्यूंकि कानून को लोगों को लग गया कि कानून सकती से लग रहा है और उसका यूदेश से ठेकर facing deployment होता है exceptional cases में जहां कोई movement या कोई इस तरह का हो जहां हमारी deployment extend हो जाती है इसलिए लोग यह सोचते हैं जब तक traffic police या तब तक हम helmet पहनेंगे उसके बाद नहीं पहनेंगे तो मेरा एक request सारी parents से ये रहेगा कि अगर आप अपने बच्चे को डेड़ लाग की बाइक देते हैं तो 1500 का helmet भी जरूर उसको गिफ्ट दे दें उसकी जान उस 1500 में बचेगी और traffic police की धर से helmet ना पहने आप अब अब होल्स की बात या rough patches की बात हुई जो bottlenecks बन रहे थे highway पे वो तकरीवन 19 में से 16 तो cover हो गये है बेटर हो गया है दूसरा जैसे आप जानते होंगे कि जब ये convoy चलती है यात्रा की तो उसका पूरा security का बंदोगास district police और जम्मू police उसका पूरा करती है front, middle और rear escorts होते हैं और ROP भी रोड पे लगती है ट्राफिक के हिसाब से उसमें ये होता है कि particular corridor उनको provide किया जाता है ताकि आप जो convoy है और down convoy जो यात्रा की है वो smoothly बगयर किसी परिशानी के निकल जाए वो as per past practice भी होगा और इंशालला इस बार हमको लगता है और better तरीके से जो उनका halting point है चाहे वो अंदर कोट में है या चाहे आपके लंबर ग्राउंड बानिहाल भी अभी हम देखके आये हैं वहाँ पर है तो काफी आपको पिछले साल के मुकावले में better दिखेगा तो यात्रा के बारे में अभी जो plan पूरा निकलेगा हम आदे पूरी कोशिश होगी कि जनरल पब्लिक को भी कोई जाद उसमें इंकनुविनियंस ना हो इसके लिए पूरा ट्राफिक एड्वाइजरी निकलेंगी कि हम इस यात्रा को आप और डाउन को कब मैनेज करेंगे ठीक है न और उसके बाद जनरल अब पूर है कि रहने वाले हैं वृवूद मैंने इस यात्रा के लिए जरूरा के जो मैं अरश की सीमें कुछ नफी आएगी जो अडिशनल स्कॉमस हम लोगाते हैं इवें हमारे पास CCTV वग्यारा की भी कहीं कहीं पे जो आप देखेंगे जो दे रहे हैं, वो जा हैं, और रहा नंबर मानने तो तक्रevan श्यल्ट दिखेंगे कहींजाट तो फंवीर्व ट्राफिक चलता है। जिक अनमेड चलते हैं जानू चलता है। बेलड़ों बड़ जाते हैं। लेकिन अभी हमारा दिल मंथ जून में है, नुमेडिक मुवमेंट है, लिटरली अब जूरो पर आ गया है, तो हमारे बीवस्था बीवस्था चली आ रही है, तो इसको हम मैनेज करते हैं, कोशी करते हैं कि ना हो, लेकिन यह सब को पता है, जब नुमेड चलते हैं, गाड़ी के वार उपना पड़ता है, और इशू बनता है, यही है हमारे पास हाइड्रोलिक क्रेंस कुछ अपनी है, और जहां और बड़ी मशीन की जूरत पड़ती है, वहां हम जो नियरेस कंस्ट्रक्शन एजनसी हैं, उनसे रिक्वेस्ट करके, उनकी मदद से हल्प करते हैं, और अगर टेक्निकल हमें जुरत होती है, मेकैनिक्स वगेरा की, तो वो हम लोगोंने पूरा फ्लॉट करके रखा है, अगर यहां मिहार में ब्रेकडाउन ट्रक का हुआ, तो ट्रक के पांच मेकैनिक कौन हैं, उनको इमिडेटली कॉल करते हैं, उसकी पूरी डिरेक्टरी झाल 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